नाइट्रोजन परिवार जब हाइड्रोजन के साथ क्रिया करते हैं तो विभिन प्रकार के हाइड्राइड बनाते हैं तो प्राया ये प्लस 3 ऑक्सिडेशन स्टेट वाले कंपाउंड्स होते हैं तो जितने भी इसके हाइड्राइड होते हैं उसमें आप देखिए प्लस 3 ऑक करिया करता है तो अमोनिया बनता है दूसरा है फॉस्फोरस से तो फॉस्फीन बनता है पी एच-3 इसी प्रकार आर्सीन एस एच-3 स्टिबीन स्टिबी एच-3 बिसमतीन बी एच-3 तो यह जितने भी हाइड्राइड्स है यह हम देखे कि किस प्रकार से यह उक्सिडिशन स्टेट समान ऑक्सी करनवस्था दर्शाते हुए बनते हैं हाइड्रोजन के प्रती जब इसकी क्रिया शीलता को हम देखेंगे तो इसमें कुछ र वो एक ही प्रकार से हाइड्रोजन से क्रिया करके हाइड्राइड बना सकते हैं तो कॉमन यदि हम उसका रियक्षन देखेंगे तो 2E plus 3H2 is equal to 2EH3 और उसका एक उदाहरन देख लेते हैं कि नाइट्रोजन यदि N2 है plus 3H2 is equal to 2NH3 तो अमोनिया फॉर्म हुआ अध्यान करेंगे तो कई सारे गुणों के रूप में हम इसका अध्यान कर सकते हैं सबसे पहले हम देखेंगे अवस्था तो ये सभी जल में विले होते हैं और गैसिस होते हैं दूसरा हम देखते हैं इसका स्थाइत्व तो जब हम इस परिवार में उपर से नीचे आते हैं तो E और H के बीच का बंद है, वो दुर्बल हो जाएगा, तो जब E और H के बीच का बंद दुर्बल होने लगेगा, तो बंद वियोजन उरजा का मान कम हो जाएगा, तो स्थायत्व के मान में भी कमी आती है, तो जब हम उपर से नीचे आएंगे, तो अतिव्यापन की मात्र कम होती जाती है आकार बढ़ने के कारण तो यहाँ दुर्बल होने लगते हैं इस कारण से इसका इस्थायत्व कम होने लगता है दूसरा है अपचायक कुण तो अपचायक क्या होते हैं जो हाइड्रोजन देते हैं यहाँ पर हम E-H bond देखते हैं तो H देने की शमता जिस हाइड्राइड में जितनी जादा होगी या जो जितनी आसानी से H देते हैं दूसरे योगिकों को वो उतने अच्छे अपचायक होते हैं तो यहाँ पर जब हम उपर से नीचे आते हैं तो चूकि आकार बढ़ता है तो जो बंध वियोजन उर्जा होगी या हम देखें E और H के बीच का जो बंध है वो दूर्बल होता जाता है क्योंकि आकार बढ़ रहा है तो H त्यागने की जो चमता है वो बढ़े आकार के परमाणू में अधिक होती है तो उपर से नीची आने पर अपचायक गुण में वृद्धी होगी तो अमोनिया दुर्बल अपचायक होगा और यहाँ पर जो बिसमतीन है वो सबसे अधिक अपचायक होता है तो अमोनिया दुर्बल अपचायक होगा और BiH3 प्रबल अपचायक होते हैं हाइड्राइडों का जो अगला गुण है वो है छारी गुण, तो चुकि नाइट्रोजन परिवार के सभी सदस्यों के पास एक लोन प्यार ओफ इलेक्ट्रॉन होता है, जिसे वो देकर छारीता प्रदर्शित करते हैं, लुईस छार की तरह बेभार करते हैं, तो यहाँ पर जब हम छारीता को देखेंगे, तो उपर से नीचे आने पर जो छारीता का मान है, वो कम होने लगता है, इसका कारण यह है कि चुकि अमोनिया में जो नाइट्रोजन है, वो बहुत छोटे आकार का होता है, तो इलेक्ट्रॉन घनत वो एक छोटे से छेतर में होता है, तो इ जो लोन प्यार होता है वो अधिक आयतन में फैल जाता है तो इलेक्ट्रॉन योग्म दान करने की जो प्रवृत्ती होगी उपर से नीचे आने पर वह कम होती है इस वज़ा से अमोनिया प्रबल छारी होता है जबकि Bih3 दूर्बल छारी गुण तर्शाता है क्योंकि उपर से नीचे आने पर आकार बढ़ता है और इलेक्ट्रॉन घनत्व अधिक आयतन तक फैल जाता है तो इलेक्ट्रॉन योग्म देने की जो प्रवृत्ती है वह कम हो जाती है अगला गुण है क्वथनांक चुकि नाइट्रोजन आकार में छोटा होता है और हाइड्रोजन बंद की प्रवृत्ती रखते हैं तो जब ये हाइड्रोजन बंद बना सकते हैं और जब हम उपर से नीचे आते हैं तो आकार में वृध्धी होती है इस कारण से वहां रेड्विदुता का मान हाइड्रोजन के बराबर हो जाता है उन सभी तत्मों का तो वे हाइड्रोजन बंद बनाने की छमता नहीं रखते हैं तो चुकि इन में हाइड्रोजन बनाने की प्रवृत्ति अधीक होती है तो ये आपस में संगुडित हो जाते हैं अमोनिया में हाइड्रोजन बन पाया जाता है यहां पर देखिए NH3, NH3 आपस में मतलब एक अडू NH3 और दूसरे अडू NH3 के प्रवृत्रोजन बनाने की शमता नहीं रखते हैं जबकि उपर से नीचे आने पर जो नाइट्रोजन परिवार के हाइड्राइड होते हैं वहां अडू भार में व्रिद्धी होती जाती है वांडर वाल आकर्शन बल भी बढ़ जाता है तो इसलिए जब फॉस्फीन के बाद के हाइड्राइडों को देखते हैं तो क्वाथनांक में धिल लगातार व्रिद्धी होने लगती है और इसी प्रकार की व्रिद्धी उनके गलनांक में भी होती है अमोनिया से फॉस्फीन का गलनांक कम होगा जबकि बाकी सभी जितने भी उन सब का गलनाग उच पाया जाता है वांडरवाल आकर्शन भल के कारण एवं उच अनुभार के कारण अगली प्रवित्ती है यहां पर हाइड्रोजन बॉन तो चुकि अमोनिया हाइड्रोजन बॉन बना सकते हैं क्योंकि नाइट्रोजन का अकार छोटा होता है रेनविद् प्रकृती जितने भी हाइड्रोजन परिबार के यह सभी सहसे उजग प्रकृती दर्शाते हैं तो अमोनिया के उदाहरन से हम समझते हैं इसको अमोनिया में जो नाइट्रोजन है वो SP3 संकरित अवस्था में रहता है और यहां पर चार संकरित कक्षक होते हैं जिसमें से त प्रोजन के 1S के साथ सिग्मा बॉन बनाता है और जो अगला SP3 संकरित कक्षक है वह लोन प्यार ओफ एलेक्ट्रोण की तरह कारी करता है तो इसलिए जो यहां बंद कोण का मान है वह 109 डिग्री 28 मिनट से घटकर 107 डिग्री हो जाता है और जैसे जैसे हम उपर से नीचे आते जाते हैं तो उपर से नीचे आने पर चुकि आकार में वृध्धी होते जारी है और आकार में वृध्धी के साथ जो विद्यूत रिड़ता का मान है वो भी कम होने लगता है तो समान बंद यूगम NS3 से BIS3 तक देखते हैं तो दूर दूर होने लगते हैं तो अमोनिय प्रतिकर्शन का मान अधिक होता है तो जब प्रतिकर्शन अधिक होता है तो बंद कोड के मान में वृध्धी होती है जबकि बाकी जितने भी हाइड्राइड है आप देखिए यहां लगातार बंद कोड के मान में कमी होती जारी है क्योंकि यहां रिड़ विदूता का मान भी घटता जा रहा है परमाणुअकार के बढ़ने के साथ-साथ. अगला गुण है विलेता. अमोनिया और जल के मध्य हाइड्रोजन बंद बनने के कारण अमोनिया जल में घुल जाते हैं. लेकिन इसके अलावा जितने भी हाइड्राइड होते हैं वे जल में नहीं गुलते हैं क्योंकि वो हाइडरोजन बन बनाने की शमता नहीं रखते हैं